नमस्कार दोस्तों, all टी taiyari चैनल में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, आप सभी के लिए लगातार प्रयासरत हूँ, जैसी हमारे पास में कोई भी महत्वपूर्ण न्यूज़ आती है आप सभी के बीच में लाने की पूरी कोशिश करता हूँ। ये बात आप सभी ने देखा होगा। बिहार के शिक्षा मंत्री ने के के पाठक की लगाई क्लास, राजभवन के सभी सरकारी स्कूलों के समय में बदलाव का दिया ऑर्डर। शिक्षा मंत्री ने दिया टाइम टेबल, सुबह साढ़े छः से दस बजे शिक्षण, दस से साढ़े दस तक एमडीएम व ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक दक्ष क्लास व पाठ टीका जो निर्माण किया जाता है उसको लेकर के दिशा निर्देश। आप सभी जानते हैं कि शिक्षा विभाग में लगातार जो है वो भगदड़ मस्ती रहती है, हरकम मस्ती रहती है, हलचल जो है वो रहती है और के के पाठक जी लगातार सुर्खी में हैं, ये बात आप सभी जानते हैं। और जब से शिक्षा मंत्री जी बने तब से कभी भी बयान हम सभी के बीच में नहीं आया। और बिहार के सरकारी विद्यालय में क्या हो रहा है, नहीं हो रहा है, माननीय शिक्षा मंत्री जी को पता था या नहीं था ये हमें नहीं पता, लेकिन अभी अभी जो इनका बयान आया है सूत्रों के हवाले से कि शिक्षा मंत्री सुनील कुमार ने के के पाठक पर लिया एक्शन, लगाई फटकार, विद्यालय समय संचालन में परिवर्तन करने का दिया है निर्देश। विद्यालय का संचालन प्राप्त और छः बजे से डेढ़ बजे होने की स्थिति में शिक्षकों, अभिभावकों और बच्चों को काफ़ी परेशानी हो रही है। राजभवन में अत्यधिक गर्मी और उमस भरी गर्मी की वजह से बच्चों राजभर में सॉरी राजभवन ने राजभर में अत्यधिक गर्मी हो रही है, ये बात आप सभी जानते हैं। और उससे लेकर के बच्चों की तबीयत जो है वो लगातार खराब हो रही है, ये बिल्कुल सही बात है। और सुबह समय से पहुंचने के चक्कर में शिक्षक भी लगातार जो है वो चोटिल हो रहे हैं। और इसको लेकर के माननीय शिक्षा मंत्री जी ने के के पाठक जी को अपना संदेश जो है वो भेजा है। शिक्षा मंत्री सुनील कुमार के के पाठक को काफ़ी फटकार लगाया और कहा कि जल्द से जल्द विद्यालय के समय में परिवर्तन का आदेश निकालें। विद्यालय के समय परिवर्तन के संबंध में शिक्षा मंत्री ने जो कहा है वो आप सभी के सामने में है। अपर सचिव या अपर मुख्य सचिव 30 जून तक राज्य के सभी सरकारी स्कूलों का संचालन साढ़े छः से नहीं छः बजे सॉरी जून के राज्य भर के सभी सरकारी स्कूलों को साढ़े छः से साढ़े मतलब ग्यारह बजे तक करने को कहा है। इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि विद्यालय का जो समय सारणी है उसको परिवर्तन करने के लिए कहा है और पहले से जो समय सारणी था छः बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक उसको लागू करने के लिए कहा गया है। उसमें सबसे महत्वपूर्ण है कि भाई पठन पाठन का कार्य जो है वो दस बजे तक किया जाएगा और साढ़े दस बजे के बीच बच्चों को मध्याह्न भोजन दिया जाएगा। और साढ़े दस से साढ़े ग्यारह यानी कि आधा घंटा समझ लीजिए मध्याह्न भोजन में, और आधा घंटा जो है वो पाठिका लिखिए या जो भी मिशन दक्ष के तहत बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देना है वो दीजिए। साढ़े ग्यारह बजे जो है वो शिक्षक अपने घर चले जाएंगे, बच्चे भी अपने घर चले जाएंगे। स्वाभाविक है, ये गर्मी जो है वो बहुत ज़्यादा पड़ रही है और इसमें बहुत नुकसान हो रहा है, बच्चों को भी, अभिभावक को भी और शिक्षक को भी। शिक्षक को तो विद्यालय में रहना ही है डेढ़ बजे तक, बच्चे भी जो रहते हैं बारह बजे तक तो वो भी ऊब जाते हैं गर्मी से, क्योंकि हर जगह पर एक जैसा समय नहीं है। शहरी क्षेत्र की यदि मैं बात करूं तो वहाँ पर पंखा, लाइट जो भी है, बिजली जैसे जो भी है, लेकिन ग्रामीण क्षेत्र में कहीं कहीं तो ऐसा है कि भाई एक भी पंखा नहीं है, भवन भी नहीं है, तो स्वाभाविक है बच्चों को गर्मी तो लगेगी ही। और इसको लेकर के माननीय शिक्षा मंत्री जी अब एक्शन में आए हैं। के के पाठक जी को उन्होंने संदेश भेजा है कि जो पहले का समय सारणी था उसको आप लागू कीजिए। अब देखिए के के पाठक जी क्या करते हैं। के के पाठक जी कहीं उल्टा यहाँ पर छः बजे से विद्यालय का संचालन हो रहा था तो पाँच बजे से ना कर दें कि भाई पाँच बजे विद्यालय आइए और दो बजे तक रहिए, क्योंकि के के पाठक जी को जो कहा जाता है उसके विपरीत ही काम कर देते हैं कभी-कभी, जहाँ तक मैं देख रहा हूँ जब से ये शिक्षा मन मतलब विभाग को संभाले हैं। तो ये बड़ी अपडेट अभी-अभी हम सभी के बीच में कि पुरानी जो समय सारणी है वो लागू होने जा रही है, बस लेटर का इंतजार है। देखिए क्या सब होता है। आप बने रहिए all टी टी तैयारी चैनल के साथ। पल पल के अपडेट आप सभी को शिक्षा विभाग का देता हूं, देता रहूंगा, विश्वास दिलाता हूं। ये खबर हमारे बीच आई है सूत्रों के हवाले से, अब इस पर कितनी सच्चाई है ये तो जब तक लेटर नहीं जारी होगा तब तक कहना बड़ी मुश्किल। तो आप बने रहिए all टी टी तैयारी चैनल के साथ।